ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डैनिक राशिफल यह राशिफले 14 सितंबर 2023 गुरुवार का दिन है भादरबद महा के कुरश्ण पक्ष की अमावस्या तिथी है इस दिन कुष गराणी अमावस्या रहेगी पोला पिठोरा अमावस्या रहेगी इस नान दान और शाध की अमावस्या 14 सितंबर को रहेगी तथा 15 सितंबर को भी अमवस्या है इस दिन पूर्वा फालगुनी नामक नक्षत्र होगा तथा सिंग रासी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो दक्षिन जिसा में होंगे इसलिए दक्षिन जिसा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी का अपको संपर्न नहीं करना चाहिए हालाकि रहुकाल का निर्ने आप अपने ख्षित्र के पंचांग अथवा केलेंडर के अउसर कर सकते हैं क्योंकि रहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई हम भी माना जाता है तो ग्रहो के Grandes देव गुरु भेश्पति जोकी मिन्स राशी एक जिंदेव देव गर्ण गर्ण राशी महिं थिसके रावब जो भी जुम्मेदारी दी जाएगी उसका अच्छी प्रकार से निर्वहन भी कर पाएगे धनलाब होगा उन्नती होगी परिवार में नया काम होगा सुर्योदय सुबद 6 बच के 10 मिनिट पर होगा तथा सुर्यास्त शाम को 6 बच के 22 मिनिट पर होगा चंद्रोदय 6 बच के 27 म बचे तक उसके बाद सुबह 10.30 बचे से चर लाब और अमरत तीनों क्रमषव चोगडिय तीन बचे तक जारी रहेंगे यहने सुबह 10.30 से तीन बचे तक तथा शाम को साड़े चार से 6 बचे तक और रात को यह आप कोई शुब काम करना चाहते हैं शाम को 6 बचे से 9 बचे अमीन सभी बारा राशी वालों का दैनिक राशी पर बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अन्त तक जरूर देखिएगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की आप सब की मदद करेंगे भावख हो सकते हैं आनंद मनोरंजन के कुछ अउसर भी आपको प्राप्त होंगे अपना व्यवहार लचिला रखे अपना पसंदिदा काम निप्टाने की आप योजना बना सकते हैं दूसरों की मदद से किसी काम से जुणना आपके लिए फाइदे मन होगा संतोज जनक रहेगा किसी कागच पर हस्ताक्षर करने के पहले उसे अच्छी प्रकार से पढ़ ले बिगड़े काम सुधारने में किसी की मदद करेंगे काम धंडे नोकरी और परिवार के लिहाज से दिन का बढ़ेगा उपाई के रूप में भोजन के बाद सुफ या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुफलताई साबित होगा आपका भागिशालियंक जो की पांच होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की परिवार का कोई भी यदि तनाव चल रहा है तो वो समाप्त ह हो जाएगा दिन की शुरुबात अच्छे कारियों से होगी अचानक सब कुछ अच्छा हो जाएगा जीवन सांथी के साथ आपकी खूब निभेगी और पारिवारी जीवन सुखद रहेगा तन मन और माहुल में कुछ दिनों से चली आरही सुस्ती भी समाप्त होगी ओफिस कारिक्षेतर में कोई इस्थिती आपकी रूटिन लाइब को बदल सकती है सामाजिक तोर पर आप काफी सक्री रहेंगे लोगों से मुलाकात और प्रसनता होगी आपकी मदग या प्रेड़ना से कुछ लोगों को सफलता मिलेगी जो काम आपको दिया गया है आप उस पर बा कंदिर में यदि आप आटे का दान करेंगे तो आपका देन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशालियंक जो की तीन होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की कंफ्यूजन और गलत फेमी की स्तिती से आप बाहर निकल सकते हैं कुछ नया करने का उसर मिलेगा सफल होने के कई तरीके आपके दिमाग में आजा सकते हैं आपके चिंतन की दिशा सकारत्मक रहेगी आज आप पूरी तरह व्याभारिक और संतुलित रहने की कोशिश करेंगे इसका असर आपके नजदी की लोगों पर पड़ेगा व्यावसाय के मामलों में सफलता मिलेगी कोई पुराना करजा यदी चल रहा है तो वो समाप्त हो जाएगा आज आप संतुष्टी महसूस करेंगे डामपत्य जीवन आपका सुखद रहेगा आपका व्याभार पाटनर को परिशान या दुखी कर सकता है व्यापारिक जवाबदारी और प्रतिस परदा में जल्द बाजी से नुकसान हो सकता है उपाई के रूप में यदि आप कोई भी लाल रंग का फल देवी जी के मंदिर में चड़ाएंगे तो आप का देंड शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जो किन्नो होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आप अपने मन की बाते किस इससे आपको ही फायदा होगा जो भी बोले सोच समझ करके बोले अपनी इच्छा से आप किसी की मदद कर सकते हैं आपकी योजनाएं पूरी होगी और उससे आपको फायदा भी होगा आज आप किसी बात पर नर्वस हो सकते हैं आपके मन में खुद को लेकर के फालतु का ड अब हम बात करते हैं सिंग रासी की जो भी काम सामने आए उसे निप्ताते चले आए दूसरों से बैधड़क मदद मांग ले आप अपनी ख्रमता दिखाने का मोका न चुके अपनी रचनात्मक्त योगिताओं के कारण आप सभी से अलग रहेंगे कोई दोस्त आपको परशान के वक्त मदद कर सकता है परिवार प्रेमी और संतान को लेकर आपको जादा ही भावख हो सकते हैं प्रेमी या जीवन साथी को समय देंगे धार इसे खुद पर कंट्रोल करेंगे सफलता आपको मिलेगी अचानक कोई रुकावट या परेशानी आ सकती है और मांसिक तनाव क सामना भी आपको करना पड़ेगा कुछ कारियों में आपको परिवर्तन करना पड़ेगा और उपाई के रूप में एक धूब बत्ती यदि अपने घर के मंदिर में जलाएंगे तो आपका दिन्ट शुफलदाई साबित होगा आपका भाग गिशालियंक जो किद्दो होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की दूसरों के साथ तालमेल बना कर आप चलेंगे जिससे नोकरी में आपको फायदा होगा आप थोड़ा स्वतंत्र और खुद को तैनाव मुक्त महसूस करेंगे आफिस का कोई विवाद निप्टाने की कोशिश आप कर सकते हैं करिक्षि करने के पहले परिवार के सदस्यों के साथ सलह मश्वरा अवस्य करें आपके विचारों में मजबूती आएगी अपने मन की हर बात कहने के प्रति आप उच्छुक रहेंगे आज आपको धीमी और साब बात करना अच्छा रहेगा उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदि अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज आप किसी अच्छी खबर की जर्वत महसुस करेंगे इस सिलसले में एक आपको जो है संदेश प्राप्त भी होगा और आपका सम्मान बड़ेगा और कोई ऐसी जुम्मेदारी आपको दी जा सकती है जिसे सिर्फ आप ही कर सकते हैं किसी विवाद को सुलजाने में आपकी दक्षर्टा का प्रयूख किया जाएगा आपको कई लोगों और कई तरह के मामलों का सामना करना पड़ेगा खुद पर नियंतरन रखेंगे तो आगे आप बढ़ जाएंगे पैसो का कोई मामला यदी चल रहा है तो वह सुलज जाए किसी काम की जित करेंगे तो काम बिगर सकता है इच्छा न होते वे भी थोड़ा बहुत आपको खर्च करना पड़ेगा लोगों की सला या बातों के कारण आपका कंफूजन बढ़ सकता है ओफिस में आप अपने किसी बड़े आदमी से उलजने का पूरा मन भी बना सकते है और साथ के लोगों से बात करनी का तरीका आपको ठीक रखना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णु जी के मंदिर में यदि आप पीला फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशालियंक जोकी चार होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासिगी आपका स्वभाव हस्मुक रहेगा और आप कई समस्याओं को समाधान हसी मजाक में ही निप्टा लेगे पार्टनर को समय दे ऑफिस में काम करते समय आपका ध्यान पार्टनर पर बना रहेगा पैसो की स्थिति पर आपको गंभी देना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप भोजन के बाद गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा और आपका भागिशालियंग को जो किछे होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की दूर इस्थान से केरियर संबदित समाचार आपको मिलेग और आर्थिक लाप का रास्ता भी आपका बन जाएगा जो चल रहा है उसे चलने दे आपका कोई बड़ा फाइडा होने वाला है आपका ज्यान पैसों के हिसाब किताब पर बना रहेगा निवेस के अउसर मिलेंगे आपसी विचार विमर्स और सहयोग से आपको प्रसनेता प्राप्त होगी और उपाई के रूप में यदि आप कच्चा दूर शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा और आपका भागिशालियन के जो की साथ होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की जो लोग आपका विरोध करनी क कोशिश करेंगे वो आपके सामने थोड़े कमजोर हो जाएंगे इससे आपको अपनी बात पर टिके रहने का आउसर मिल पाएगा आप बहुत से काम निप्टाना चाहेंगे मानसिक सुस्ती भी आपकी समाप्त होगी आपको कोई ऐसा काम या नोक्री मिल सकती है जो मानसिक तोर पर आपको व्यस्त रखेगी दिन आपके लिए अच्छा है परिवार या प्रेमी जनों के साथ कोई अन्बन हो सकती है और उसका समाधान भी आपको प्राप्त हो जाएगा और उससे अच्छा मुका मिलेगा पैसो की मामलों में आपको कोई कारगर सलहा भी मिल सकती है और कोई दस्तावेज यदि आपके उलजेवे तो वो भी सुलच जाएंगे सोच समझ कर किये गए कामों से आपको भरपूर फाइदा होगा उपाई के रूप में गाय को यदि आप रूटी खिलाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशालियंक सकारत्मक सोच रखे आज पूरी व्यभारिक्ता और समझदारी से अपना काम करे अपनी वानी और हाव भाव पर नियंत्रन रखे उधार और संतुलित रहे तनाव के मोकों को हासी मजाक में टाल दे समय दो चार दिन में ठीक हो जाएगा उधार पैसा आप चुका सकते हैं और बड़े तथा खास लोगों से आपकी मुलाकात होगी उपाई के रूप में एक नारियल यदि आप भगवान हनुवान जी के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशालियंक जो की पांच होगा अब हम बात करते हैं मीन र अच्छा होगी मुलाकात होगी उनसे आपको फायदा होगा कोई काम आपने पिछले दिनों सुरू किया है उसके भी अच्छे परिनाम आपको देखने को मिलेंगे उपाई के रूप में तामबे के लोटे से भगवान शंकर जी को जल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद